हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल परीक्षा हॉल चौबीस बाय सेवन पे। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहां पर हम कंप्लीट करेंगे एक जनवरी से सात जनवरी तक के बेस्ट Weekly Current Affairs को विथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। दोस्तों, इस इस सेशन में थोड़ा सा लेट हो गया है, लेकिन आने वाले जो वीक्स होंगे उसमें आपको हर एक वीकेंड में अपडेटेड बेस्ट एमसीक्यूज मिलेंगे करंट अफेयर्स के विथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। और यकीन मानिए, अगर आपने इस सेशन को अच्छे से अटेंड करा तो आपके लिए, आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो करंट अफेयर्स को लेकर के आपको कोई इशू नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी। आपको पता होगा करंट अफेयर्स हर एक एग्जामिनेशन का एक बैकबोन है, तो इस तरह से आपका करंट अफेयर्स यहां से तैयार करवाया जाएगा। तो आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आने वाले समय में आपको हर एक वीकेंड में अपडेटेड Weekly Current Affairs मिल जाएंगी। चलिए, तो हमारा पहला जो प्रश्न है यह है, किस राज्य ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार बाईस अंडर अठारह खिताब जीता है? किस राज्य ने किस राज्य ने Khelo India youth games youth games दो हज़ार बाईस पुरुष अंडर अठारह खिताब जीता है? तो इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश ने जो है अंडर अठारह खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार बाईस जीता है। अगर बात करें मध्य प्रदेश के राज्यपाल की, तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। अगर इनके मुख्यमंत्री की बात करें अगर इनके मुख्यमंत्री की बात करें तो इनके मुख्यमंत्री, मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो शिवराज सिंह चौहान है। कौन है? शिवराज सिंह चौहान। याद रखिएगा, शिवराज सिंह चौहान। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश का जो गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन हुआ है। मध्य प्रदेश राज्य का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ है। और यहाँ की कुछ योजनाओं पर भी विचार कर लेते हैं जो कि हर एक एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। एक तो आपका याद रखिएगा सी एम राशन आपके द्वार योजना, सी एम राशन आपके द्वार योजना, सी एम राशन आपके द्वार योजना। उसके अलावे उसके अलावे यहां पर लाडली लक्ष्मी योजना, क्या? लाडली लक्ष्मी योजना, याद रखिएगा लाडली लक्ष्मी योजना, सी एम राशन आपके द्वार योजना, रोजगार सेतु योजना, ठीक है, रोजगार सेतु योजना। उसके अलावे आपको याद रखना है मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना, ठीक है, मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना, मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना। तो याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश के जो राज्यपाल हैं मंगूभाई छगनभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ और यहाँ की कुछ योजनाएं हैं सी एम राशन आपके द्वार योजना, लाडली लक्ष्मी योजना, रोजगार सेतु योजना और मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना। छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ की राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे। उत्तर प्रदेश के जो राज्यपाल हैं वो आनंदीबेन पटेल हैं, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो योगी आदित्यनाथ हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं।
किस राज्य की पुलिस के निजात अभियान को आई ए सी पी आई ए सी पी दो हज़ार बाईस का पुरस्कार दिया गया है? तो किस राज्य के पुलिस के निजात अभियान, तो ये निजात अभियान छत्तीसगढ़ राज्य की पुलिस का ये एक अभियान है, निजात अभियान। छत्तीसगढ़ राज्य की पुलिस का अभियान है निजात अभियान। अगर इस अभियान की बात करें तो यह एक अपराध निवारण में अपराध निवारण में नेतृत्व के लिए, ठीक है, यह एक जो अभियान है, ये अभियान को जो I S I A C P award दिया गया था, किस कारण से दिया गया है? तो अपराध निवारण में नेतृत्व के लिए। किसके लिए? क्राइम कंट्रोल करने के लिए, अपराध निवारण में नेतृत्व करने के लिए ये जो निजात अभियान है छत्तीसगढ़ पुलिस का निजात अभियान, इसको ये अवार्ड दिया गया। अब इस निजात अभियान में नशीली दवाओं, याद रखिएगा, इस निजात अभियान में नशीली दवाओं और अवैध शराब, याद रखिएगा, निजात अभियान जो है नशीली दवाओं और अवैध शराब के बिक्री के बिक्री के रोकथाम के लिए चलाया गया योग जो अभियान है, ठीक है, नशीली दवाओं और अवैध शराब के बिक्री की रोकथाम के लिए चलाया गया यह एक अभियान छत्तीसगढ़ राज्य सरकार की पुलिस के द्वारा चलाया गया अभियान था निजात अभियान। और इसी अभियान के लिए इसे आई ए सी पी अवार्ड, जो यह एक इंटरनेशनल अवार्ड है, आई ए सी पी दो हज़ार बाईस अवार्ड दिया गया। अगर बात करें आई ए सी पी की तो इसका फुल फॉर्म होता है International Association of Chiefs of Police, International Association of Chiefs of Police, याद रखिएगा, International Association of Chiefs of Police, ठीक है, International Association of Chiefs of Police. अगर बात करें इस ये निजात अभियान की तो अपराध निवारण में नेतृत्व के लिए इस निजात अभियान को आई ए सी पी अवार्ड दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया। बात करते हैं छत्तीसगढ़ की, तो अभी हमने बात करा छत्तीसगढ़ की राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके और यहाँ के जो सी एम हैं वो हैं मुख्यमंत्री, यहाँ के जो हैं वो आपके भूपेश बघेल हैं। अब छत्तीसगढ़ की कुछ योजनाओं पर बात करें तो यहाँ की एक योजना है बहुत इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, मुख्यमंत्री मितान योजना, ठीक है, मुख्यमंत्री मितान योजना, ठीक है, यहाँ के जो योजना है छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री मितान योजना। साथ ही साथ एक याद रखिएगा कौशल्या मातृत्व योजना, ठीक है, कौशल्या मातृत्व योजना कहाँ का योजना है? छत्तीसगढ़ की योजना है। तो छत्तीसगढ़ के बारे में हमने देखा, छत्तीसगढ़ पुलिस के निजात अभियान को आई ए सी पी अवार्ड यानी कि इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ इस Association of Chiefs of Police award दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया। नशीली दवाओं और अवैध शराब को रोकने के लिए एक निजात अभियान पुलिस के द्वारा, छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा चलाया गया। अगर झारखंड की बात करें तो यहां पर झारखंड के जो अभी सी एम है हेमंत सोरेन है, ठीक है, झारखंड के जो सी एम है हेमंत सोरेन और यहाँ के राज्यपाल हैं रमेश बैस। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। हाल ही में लक्ष्मी सिंह किस राज्य की मही, पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनी है? तो उत्तर प्रदेश है, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनी है लक्ष्मी सिंह। ठीक है, उत्तर प्रदेश राज्य में पहली महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह बनी है, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश का जो उत्तर प्रदेश की जो राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल है और यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ के जो सी एम हैं वो एकनाथ शिंदे हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। किस राज्य सरकार ने आठवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तकों में भारत की पहली महिला मुस्लिम शिक्षिका फातिमा शेख के योगदान पर एक पाठ शुरू किया है? किस राज्य सरकार ने आठवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तकों में भारत की पहली महिला मुस्लिम शिक्षिका फातिमा शेख के योगदान पर एक पाठ शुरू करा है? Which state government has introduced a lesson on the contribution of India's first female Muslim teacher Fatima Sheikh? तो आपको सबसे पहले यह याद रखना है कि यह फातिमा शेख कौन है, तो भारत की पहली महिला मुस्लिम शिक्षिका। अब इसके योगदान के लिए आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने, आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने आठवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तक में इसके लिए एक पाठ शुरू करा है। ठीक है, एक लेसन शुरू करा है। अगर आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश के जो सी एम है वो है जगन मोहन रेड्डी और यहाँ के राज्यपाल कौन है, तो यहाँ के राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन। आंध्र प्रदेश के जो राज्यपाल हैं याद रखिएगा विश्वभूषण हरिचंदन, पूछा जाएगा एग्जाम में। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन और वहां पर यहाँ के जो सी एम हैं वो हैं वाई एस आर जगन मोहन रेड्डी। ठीक है, जगन मोहन रेड्डी। अगर बात करें आंध्र प्रदेश की कुछ योजनाओं पर तो यहाँ का जो एक इंपॉर्टेंट योजना है याद रखिएगा फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट। ठीक है, फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट यहाँ का एक योजना है, आंध्र प्रदेश का योजना है। और इसके अलावे एक है वाई एस आर, ठीक है, वाई एस आर यंत्र सेवा योजना। वाई एस आर यंत्र सेवा योजना कहाँ की योजना है, तो ये आंध्र प्रदेश का योजना है। ठीक है, आंध्र प्रदेश सरकार का योजना है वाई एस आर यंत्र सेवा योजना। तो ये बात हो गया आंध्र प्रदेश को लेकर के। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। हाल ही में भारत का दूसरा सबसे लंबा केबल स्थित आठ लेन जुआरी ब्रिज, देखिए सबसे पहले ये याद रखना है कि ये जो दुनिया का भारत का दूसरा सबसे लंबा केबल स्थित यानी कि केबल पर यह लगा हुआ है आठ लेन एट लेन जुआरी ब्रिज है, किस राज्य में शुरू किया गया है? तो इसका सही जवाब है गोवा। गोवा में भारत का दूसरा सबसे लंबा केबल स्थित एट लेन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन किसने करा? तो याद रखिएगा सड़क और केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री कौन है? ठीक है, road and transport minister, road and transport minister जो है कौन है? तो आपको पता होगा नितिन गडकरी। नितिन गडकरी साहब के द्वारा गोवा में जुआरी ब्रिज का उद्घाटन किया गया। ठीक है, गोवा में जुआरी ब्रिज का उद्घाटन किया गया। अगर बात करते हैं इस जुआरी ब्रिज की तो इसका निर्माण का काम दो हज़ार सोलह में शुरू हुआ था और अब जाकर के इसका निर्माण पूरा हुआ है। ठीक है, अब जाकर के इसका उद्घाटन हुआ है। और अगर बात करें, ठीक है, इसके निर्माण में तीन चरण में इसका निर्माण तीन चरण में संपन्न हुआ है। ठीक है, तो याद रखिएगा जुआरी ब्रिज कहां पर है? गोवा में, भारत का दूसरा सबसे लंबा केबल स्थित ब्रिज है। चलिए हाल ही में अजय कुमार श्रीवास्तव को किस बैंक के एम डी और सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया गया है? Recently Ajay Kumar Srivastava has been appointed as the M D and C E O of which bank? तो इसका सही जवाब है Indian Overseas Bank. Indian Overseas Bank के नए एम डी और सी ई ओ के रूप में अजय कुमार श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है। इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एम डी और सी ई ओ के रूप में अजय कुमार श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है। बात करते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, तो आपको पता होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर हैं बहुत दिनों से शक्तिकांत दास हैं, इतना तो आपको पता होगा। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है शक्तिकांत दास जो है ये कितने नंबर के गवर्नर हैं भारतीय रिजर्व बैंक के? तो याद रखिएगा पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं भारतीय रिजर्व बैंक के शक्तिकांत दास। वहीं पर अगर बात करते हैं एस बी आई की, तो एस बी आई के जो चीफ हैं वो दिनेश कुमार खारा जी हैं। कौन? दिनेश कुमार खारा जी हैं एस बी आई के चीफ, इसे भी याद रख लीजिएगा। एस बी आई के चीफ हैं दिनेश कुमार खारा जी। और Punjab National Bank, Punjab National Bank के जो चीफ हैं वो ए के गोयल साहब हैं, यानी कि अतुल कुमार गोयल। अतुल कुमार गोयल पंजाब नेशनल बैंक के चीफ हैं। चलिए आगे देखिए, किस राज्य में मतदान प्रतिशत नब्बे परसेंट से अधिक करने के लिए चुनाव आयोग ने mission nine to nine launch किया है? चुनाव आयोग ने mission nine to nine launch किया है त्रिपुरा में, और किस लिए किया है? तो वहां पर जो इलेक्शन का परसेंटेज है, वोटिंग परसेंटेज है नब्बे परसेंट से अधिक करने के लिए चुनाव आयोग के द्वारा मिशन नाइन टू नाइन शुरू किया गया है। चुनाव आयोग के द्वारा mission nine to nine Tripura में शुरू किया गया है। कहां पर शुरू किया गया है? त्रिपुरा में शुरू किया गया है। अब अगर त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा के जो राज्यपाल हैं वो हैं सत्यदेव नारायण आर्य। ठीक है, त्रिपुरा के जो राज्यपाल हैं याद रखिएगा सत्यदेव नारायण आर्य, सत्यदेव नारायण आर्य, याद रखिएगा, साथ ही साथ याद भी करते चलिएगा, सत्यदेव नारायण आर्य। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो है मानिक साहा। ठीक है, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं मानिक साहा हैं। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। अगर त्रिपुरा के कुछ योजना पर चर्चा करें तो यहाँ का एक इंपॉर्टेंट योजना है अर्न विद लर्न। ठीक है, यहाँ का इंपॉर्टेंट योजना है त्रिपुरा का अर्न विद लर्न। और साथ ही साथ एक याद रखिएगा सी एम चा श्रमी कल्याण प्रकल्प योजना। ठीक है, सी एम चा श्रमी कल्याण प्रकल्प योजना, सी एम चा सी एम चा श्रमी कल्याण प्रकल्प योजना, ये कहाँ की योजना है? तो ये योजना है त्रिपुरा का। त्रिपुरा के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य और मुख्यमंत्री मनिक साहा। त्रिपुरा में नब्बे परसेंट से अधिक चुनाव कराने के लिए चुनाव आयोग ने mission nine to nine launch किया है। अगला सवाल देखते हैं, फिडे वर्ल्ड ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप के महिला वर्ग में कोनेरू के कोनेरू हम्पी ने कौन सा पदक जीता है? फिडे जो शतरंज से संबंधित एक प्रतियोगिता है, ठीक है, फिडे वर्ल्ड ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में भारत में भारत की महिला की तरफ से महिला वर्ग में कोनेरू कोनेरू हम्पी जो है इन्होंने रजत पदक जीता है, यानी कि सिल्वर मेडल इन्होंने हासिल करा है। अगला सवाल, हाल ही में किस कैथोलिक धर्मगुरु का हाल ही में किस कैथोलिक धर्मगुरु का पंचानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया? Which Catholic priest has recently passed away at the age of ninety five? देखिए याद रखिएगा यह है आपके पॉप बेनेडिक्ट सिक्सटीन, ठीक है, पॉप बेनेडिक्ट सिक्सटीन जो कि पचानवे इयर्स की आयु में यानी कि पंचानवे साल की उम्र में इनका निधन हो गया। आपसे ऐसे पूछा जा सकता है कि बताइए पॉप पॉप बेनेडिक्ट जिनका कि हाल ही में निधन हो गया वो क्या थे? तो वह एक कैथोलिक धर्मगुरु, कैथोलिक प्रीस्ट थे, याद रखिएगा। चलिए, हाल ही में भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो नंबर आपको याद रखना है, इसका सही जवाब है कौस्तव चटर्जी। कौस्तव चटर्जी हैं जो कि भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो परीक्षा हॉल telegram channel से आपको जुड़ना होगा, वहां पर इसका पीडीएफ डाल दिया जाएगा। और हर एक वीक का वीकेंड पर आपको best current affairs with detailed explanation कराए जाएंगे, जिससे कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपका एक करंट अफेयर्स जो है अभी से बहुत अच्छा होगा और आपसे करंट अफेयर्स के सवाल नहीं छूटेंगे। और साथ ही साथ जैसा आपका सपोर्ट होगा, जिस तरह का आपका प्यार होगा, उस तरह से यहां पर पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ आपका करंट अफेयर्स तैयार किया जाएगा। और पीडीएफ के लिए telegram channel आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए, कौन सा देश हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला, यहां पर ध्यान दीजिएगा यह देश है एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश बन गया है, तो यह है चीन। चीन जो है एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश तय बन गया है हाइड्रोजन ट्रेन शुरू हाइड्रोजन ट्रेन शुरू करने वाला। अब ये हाइड्रोजन ट्रेन क्या है? तो इस ट्रेन में जो फ्यूल के रूप में, ईंधन के रूप में हाइड्रोजन का उपयोग किया जाएगा और अगर इस ट्रेन का टैंक एक बार फुल कर दिया जाए, इस ट्रेन का टैंक एक बार फुल कर दिया जाए तो ये छह सौ किलोमीटर दूरी ये क्या करेगा, छह सौ किलोमीटर तक बिना बिना फ्यूल के चलेगा। ठीक है, मतलब एक बार अगर इसका टैंक फुल कर दिया जाए तो ये छह सौ किलोमीटर की दूरी तय करेगी। अगर बात करते हैं हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत करने वाला यह एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश है, तो दुनिया का पहला देश कौन है? तो याद रखिएगा दुनिया का पहला देश जर्मनी है भाई साहब। ठीक है, दुनिया का पहला देश है जर्मनी जिसने की हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत करी। ठीक है, दुनिया का पहला देश है जर्मनी जिसने हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत एक अगस्त दो हज़ार बाईस को करी। ठीक है, एक अगस्त दो हज़ार बाईस को। और हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत करने वाला दुनिया का दूसरा देश जो है चाइना दो हज़ार तेईस में। और अब ऐसी कवायद चल रही है कि इंडिया में भी इंडिया में भी दो हज़ार तेईस के अंत अंत तक, इंडिया में भी दो हज़ार तेईस लास्ट तक जो है हाइड्रोजन ट्रेन चलना शुरू हो जाएंगी। ठीक है, इंडिया में भी दो हज़ार तेईस लास्ट तक हाइड्रोजन ट्रेन चलना शुरू हो जाएंगी। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं, बात करते हैं हाल ही में यूरोजोन में शामिल होने वाला बीसवां देश कौन सा बन गया है? यूरोजोन मतलब कि जिस आप किसी भी आप कोई भी देश हो, अगर आप यूरोजोन में यूरोजोन में शामिल होते हैं तो इसका मतलब है कि आपका करेंसी, सबसे पहले आपका करेंसी हो जाएगा क्या? यूरो हो जाएगा। आपके देश की करेंसी कुछ भी हो, आपका करेंसी जो है अब यूरो होगा और यूरोपियन कंट्री में, यूरोपियन यूनियन वाली कंट्री में आप बिना पासपोर्ट के जा पाएंगे। तो ऐसा करने वाला यह देश हुआ है क्रोएशिया। अच्छा, क्रोएशिया का पहले जो करेंसी था, ठीक है, क्रोएशिया का जो पहले करेंसी था वो क्या था भाई साहब? वो था आपका कुना, ठीक है। क्रोएशिया का पहले करेंसी था कुना, लेकिन अब क्या है? ठीक है, अब है इस देश की करेंसी यूरो है, याद रखिएगा। इस देश की करेंसी अब क्या है? यूरो है। और इसने एक जनवरी दो हज़ार तेईस को, क्रोएशिया ने एक जनवरी दो हज़ार तेईस को इसे क्या करा गया, इस बीसवां देश में ये शामिल हो गया है, यूरोजोन में शामिल होने वाला ये बीसवां देश है क्रोएशिया, ठीक है। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। हाल ही में किस सुरक्षा बल ने श्रीनगर में छात्रों के साथ जश्न ए चिल्लई कलान समारोह का आयोजित किया? Which security force recently organized Jashn e Chillai Kalan function with students in Srinagar? तो इसका सही जवाब है केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स ने सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स ने श्रीनगर में छात्रों के साथ जश्न ए चिल्लई कलान समारोह को आयोजित करा। अब यहां पर बात करते हैं सी आर पी एफ के अभी चीफ कौन है, तो एस एल थाउसेन। याद रखिएगा सी आर पी एफ के चीफ जो है अभी एस एल थाउसेन है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। अगर असम राइफल्स की बात करें, ठीक है, अगर असम राइफल्स की बात करें तो असम राइफल्स के जो चीफ हैं वो प्रदीप चंद्रन नायर हैं, ठीक है, प्रदीप चंद्रन नायर, याद रखिएगा असम राइफल्स के जो चीफ हैं वो प्रदीप चंद्रन नायर है, याद रखेंगे असम राइफल्स के चीफ प्रदीप चंद्रन नायर। और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी कि बी एस एफ के जो चीफ हैं वो पंकज सिंह हैं। कौन है? बी एस एफ के चीफ हैं पंकज सिंह। और बात करें सी I S F की, ठीक है, बात करें सी I S F की तो सी I S F के जो चीफ हैं अभी भैया वो सीलवर्धन सिंह है, याद रखिएगा सी I S F के जो चीफ हैं सीलवर्धन सिंह। तो क्या हो गया? सी I S F के चीफ सीलवर्धन सिंह, असम राइफल्स के Pradeep Chandran Nair, border security force के पंकज सिंह और सी आर पी एफ के एस एल थाउसेन। सी आर पी एफ ने श्रीनगर में छात्रों के साथ जश्न ए चिल्लई कलान समारोह आयोजित करा। हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा प्रज्वला चैलेंज लॉन्च किया गया है? प्रज्वला चैलेंज जो लॉन्च किया गया है ये ग्रामीण विकास मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा प्रज्वला चैलेंज की शुरुआत करी गई है। ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा प्रज्वला चैलेंज शुरू करा गया है। अगला सवाल, सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बन गई है? तो यह बहुत गर्व की बात है, ठीक है। सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली who has become the first women officer to actively deployed in Siachen, इसका सही जवाब है कैप्टन शिवा चौहान, ठीक है। कैप्टन शिवा चौहान है जो कि भारत की पहली महिला अधिकारी बन गई हैं जो कि सियाचिन में सियाचिन में सक्रिय रूप से जिन्हें तैनात किया गया है, कैप्टन शिवा चौहान। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष की शुरुआत करी है? हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष की शुरुआत करी है? तो इसका सही जवाब है हिमाचल प्रदेश। यह जो करंट अफेयर्स हम कर रहे हैं ये बेस्ट एमसीक्यूज हम कर रहे हैं एक जनवरी से सात जनवरी दो हज़ार तेईस के बीच के, और जिसमें एक्सप्लेनेशन की जरूरत है वो एक्सप्लेन भी कर, एक्सप्लेन भी कर रहे हैं। आने वाले समय में डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन को और बढ़ाया जाएगा आप लोगों के रिक्वेस्ट पर। चलिए, तो हिमाचल प्रदेश की हम अभी बात कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता शुरू करी है। हिमाचल प्रदेश के जो राज्यपाल हैं वो हैं आपके राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के जो राज्यपाल हैं वो हैं राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, याद रखिएगा, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं, ठीक है, यहाँ के हिमाचल प्रदेश के जो सी एम हैं, याद रखिएगा, सी एम हैं सुखविंदर सिंह सक्खू, ठीक है। कौन है यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं? सुखविंदर सिंह सक्खू, याद रखिएगा इस बात को। सुखविंदर सिंह सक्खू हिमाचल प्रदेश के सी एम हैं, राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ का एक बहुत इंपॉर्टेंट योजना है नारी को नमन योजना। हिमाचल प्रदेश का योजना याद रखिएगा, नारी को नमन योजना कहाँ का है? हिमाचल प्रदेश का है। और हिमाचल प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष की शुरुआत करी है। अगला सवाल देखते हैं। हाल ही में केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने किस राज्य के मांड्या में मेगा डेयरी का उद्घाटन किया है? तो केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक के मांड्या में मेगा डेयरी की शुरुआत करी है। मेगा डेयरी की शुरुआत कर्नाटक के मांड्या में अमित शाह ने करी है। कर्नाटक के राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत। कर्नाटक के राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत, याद रखिएगा, थावरचंद गहलोत। अगर यहाँ के मुख्यमंत्री की जब बात करें तो बसवराज, ठीक है, कर्नाटक के जो मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई हैं। कौन है भैया? बसवराज बोम्मई यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और राज्यपाल थावरचंद गहलोत, राज्यपाल थावरचंद गहलोत। कर्नाटक के कुछ इंपॉर्टेंट योजनाओं पर चर्चा करें तो एक आपका जन स्पंदन योजना, कर्नाटक के जो कुछ इंपॉर्टेंट योजना है जन स्पंदन योजना, और एक आपका है जन सेवक योजना, ठीक है, जन सेवक योजना। तो याद रखिएगा कर्नाटक के राज्यपाल, कर्नाटक के राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत, सी एम है बसवराज बोम्मई। जन स्पंदन और जन सेवक योजना कर्नाटक की योजना है, जन स्पंदन और जन सेवक योजना। और यहीं पर कर्नाटक के मांड्या में मेगा डेयरी की शुरुआत करी है किसने? अमित शाह ने। मई दो हज़ार तेईस तक सौ प्रतिशत सीवरेज सुविधाओं वाला भारत का पहला शहर कौन सा बन जाएगा? Which will become the first city in India to have hundred percent sewerage facilities by May two thousand twenty-three? तो इसका सही जवाब है हैदराबाद। हैदराबाद मई दो हज़ार तेईस तक हैदराबाद मई दो हज़ार तेईस तक भारत का पहला शहर बन जाएगा जिसके पास हंड्रेड परसेंट सीवरेज होगा। ठीक है, सीवरेज सुविधाएं होंगी। हाल ही में किस किसने भारतीय वायुसेना के पश्चिमी वायु कमान के कमांडर इन चीफ के रूप में कार्यभार संभाला है? हाल ही में किसने भारतीय वायुसेना के पश्चिमी वायु कमान के कमांडर इन चीफ के रूप में कार्यभार संभाला है? Who has recently taken over as the Commander-in-Chief of the Western Air Command of the Indian Air Force? इसका सही जवाब है पंकज मोहन सिन्हा ने, जो कि भारतीय वायुसेना के पश्चिमी वायु कमान के कमांडर इन चीफ के रूप में तैनात हुए हैं। याद रखिएगा पंकज मोहन सिन्हा, पंकज मोहन सिन्हा। अगला, हाल ही में किसने एशियाई पैसिफिक डाक संघ के महासचिव के रूप में कार्यभार संभाला है? Who has recently taken over as the secretary general, यानी कि महासचिव के रूप में एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन का। इसका सही जवाब है विनय प्रकाश सिंह। विनय प्रकाश सिंह, जिसने कि एशियाई प्रशांत डाक संघ के महासचिव के रूप में कार्यभार संभाला है, विनय प्रकाश सिंह। ठीक है, विनय प्रकाश सिंह। अगला सवाल, किस शहर में तीन से सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक साड़ी महोत्सव, तो याद रखिएगा विरासत एक साड़ी महोत्सव है और तीन से सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक ये कहां पर शुरू करा जाएगा, कहां पर करा जाएगा? तो नई दिल्ली में, जो कि अभी चल रही है। ठीक है, तीन से सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक विरासत जो कि एक साड़ी महोत्सव है ये नई दिल्ली में आयोजित करा जाएगा और यह इसका दूसरा चरण है। ठीक है, यह जो यह जो दो हज़ार तेईस वाला ये इसका दूसरा चरण है। याद रखिएगा साड़ी महोत्सव विरासत। चलिए, किस देश के ग्लासगो शहर में British East British India Army स्मारक बनाया जाएगा? In which country the British India Army memorial will be built in the city of Glasgow? तो इसका सही जवाब है स्कॉटलैंड का एक शहर है ग्लासगो, यहां पर ब्रिटिश इंडिया आर्मी स्मारक बनाया जाएगा। ब्रिटिश इंडिया आर्मी स्मारक बनाया जाएगा स्कॉटलैंड की ग्लासगो में। अगर स्कॉटलैंड की राजधानी की बात करें तो स्कॉटलैंड का राजधानी है एडिनबर्ग। ठीक है, स्कॉटलैंड की राजधानी एडिनबर्ग है और यहाँ की करेंसी, तो याद रखिएगा भाई साहब यहाँ का करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। ठीक है, पाउंड स्टर्लिंग यहाँ की करेंसी है। तो याद रखिएगा कि जो स्कॉटलैंड के ग्लासगो में ब्रिटिश इंडिया आर्मी स्मारक बनाया जाएगा, ब्रिटिश स्कॉटलैंड का जो राजधानी है, कैपिटल है एडिनबर्ग है। करेंसी की बात करें तो पाउंड स्टर्लिंग। और क्रोएशिया के बारे में हमने बात किया था, यूरोजोन में शामिल होने वाला बीसवां देश बन गया है। क्रोएशिया यूरोजोन में शामिल होने वाला बीसवां देश बन गया है और अब क्रोएशिया का क्रो, क्रोएशिया का जो करेंसी होगा वो अब यूरो होगा। पहले क्या था? क्रोना, कूना था। ठीक है, चलिए, हाल ही में विंटेज वाहनों हाल ही में विंटेज वाहन यानी कि पुराने वाहनों के लिए अलग से पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है?
इसका सही जवाब है उड़ीसा। उड़ीसा है जो कि विंटेज वाहन यानी कि पुराने वाहनों के लिए अलग से रजिस्ट्रेशन करने वाला पहला राज्य बन गया है। अगर प्रोफे उड़ीसा की बात करें तो इसके राज्यपाल यानी कि इसके गवर्नर जो हैं वो बने हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। ठीक है, प्रोफेसर गणेशी लाल उड़ीसा के राज्यपाल बने हैं। प्रोफेसर गणेशी लाल उड़ीसा के राज्यपाल हैं। अगर इसके सी एम पर चर्चा करें तो आपको पता होगा नवीन पटनायक जी। ठीक है, नवीन पटनायक यहाँ के सी एम हैं उड़ीसा के। और उड़ीसा के ही यहां पर कुछ योजनाओं पर चर्चा करें तो एक याद रखिएगा घर पर पोषण। ठीक है, घर पर पोषण कहाँ की योजना है? उड़ीसा की योजना है। घर पर पोषण उड़ीसा की योजना है। साथ ही साथ आशीर्वाद योजना, ठीक है, साथ ही साथ आशीर्वाद योजना कहाँ की योजना है भाई साहब? आशीर्वाद योजना जो है ये उड़ीसा की ही योजना है, उड़ीसा की योजना है। हाल ही में चुनाव आयोग ने मैथिली ठाकुर, आपको पता होगा मैथिली ठाकुर के बारे में, तो मैथिली ठाकुर को किस राज्य का स्टेट आइकॉन नियुक्त किया गया है? Recently the Election Commission has appointed Maithili Thakur as the state icon of which state? तो इसका सही जवाब है बिहार। ठीक है, बिहार की मैथिली ठाकुर को चुनाव आयोग ने राज्य का स्टेट आइकॉन नियुक्त करा है। बहुत गर्व की बात है, बिहार की मैथिली ठाकुर को राज्य का, बिहार राज्य का चुनाव आयोग ने स्टेट आइकॉन नियुक्त करा है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना शुरू करी है? Which state government has recently launched मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना? इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश। इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं कौन? तो आपको पता होगा मगर मंग, मंगू भाई छगन भाई पटेल। मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। इस पर अभी हमने चर्चा किया हुआ है। चलिए आगे देखते हैं। किसकी अध्यक्षता में नेहरू मेमोरियल, किसकी अध्यक्षता में Nehru Memorial Museum and Library Society की वार्षिक आम बैठक का आयोजन किया गया? Under whose chairmanship the annual general meeting of the Nehru Memorial Museum and Library Society has been organised? तो याद रखिएगा नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में, नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में Nehru Memorial Museum and Library Society की वार्षिक आम बैठक का आयोजन किया गया। वार्षिक आम बैठक का आयोजन किया गया। चलिए, राजनाथ सिंह अभी हमारे रक्षा मंत्री हैं। नितिन गडकरी, अगर बात करें नितिन गडकरी कौन है? तो सड़क और परिवहन मंत्री। हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक ब्रेकिंग बैरियर का विमोचन किया गया है? किसके द्वारा लिखित पुस्तक ब्रेकिंग बैरियर का विमोचन किया गया है? तो याद रखिए ये बुक जो है ब्रेकिंग बैरियर, ये है काकी माधव राव की। काकी माधव राव की बुक ब्रेकिंग बैरियर का अभी अभी रिलीज हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बुक्स और ऑथर्स, ठीक है, बुक्स और ऑथर्स। और जैसे जैसे जो भी हमारे सामने आएगा उसको लेकर के हम चर्चा करते रहेंगे, जिससे कि आपका जो एडिशनल फैक्ट है, एडिशनल करंट अफेयर्स भी तैयार होते जाए। तो कुछ बुक्स की चर्चा यहां पर हम लोग कर लेते हैं। एक याद रखिएगा ब्रेव हार्ट, ठीक है, Brave heart of India, brave heart of India जो बुक है वो किनकी बुक है? तो विक्रम संपत की। याद रखिएगा विक्रम संपत की बुक है brave heart of India, brave heart of India Vikram Sampath की बुक है। एक एक बुक लिखी, एक बुक लिखा है the Chipko movement, ठीक है, the Chipko movement, ठीक है, the Chipko movement a people's history, the Chipko movement a people's history. तो आपको बस ये याद रखना है the Chipko movement, the Chipko movement जो है यह लिखा गया है शेखर पाठक के द्वारा, ठीक है, शेखर पाठक के द्वारा the Chipko movement book लिखी गई है। कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स पर हम चर्चा कर रहे हैं। एक याद रखिएगा मिरेकल्स, ठीक है, miracles of face yoga, miracles of face yoga ये बुक है मानसी गुलाटी की, ये बुक है मानसी गुलाटी की, ठीक है, ये बुक है मानसी गुलाटी की। तो brave heart of India Vikram Sampath, the Chipko movement a people's history Shekhar Pathak, miracles of face yoga Mansi Gulati, Kaki Madhav Rao की बुक है बैक ब्रेकिंग बैरियर। अगले सवाल पर चलते हैं। रणजी ट्रॉफी में पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बन गए हैं? Who has become the first bowler to take a hat-trick in the first over in Ranji Trophy? तो इसका सही जवाब है जयदेव उनादकट। जयदेव उनादकट हैं जिन्होंने की रणजी ट्रॉफी के पहले ओवर में ही हैट्रिक लिया है। अगर बात करते हैं क्रिकेट की, तो क्रिकेट से रिलेटेड कुछ ट्रॉफी, कुछ कप पर चर्चा कर लेते हैं। देखिए तेरहवां आई सी सी, याद रखिएगा तेरहवां आई सी सी वर्ल्ड कप, तेरहवां आई सी सी वर्ल्ड कप जो कि दो हज़ार तेईस में होने वाला है, पचास ओवर का मेंस आई सी सी वर्ल्ड कप, ये इंडिया में ही होगा, ठीक है, कहां पर? इंडिया में ही होगा। अगर चौदहवीं की बात करें, चौदहवां आई सी सी वर्ल्ड कप कहां पर होगा? तो याद रखिएगा ये दो हज़ार सत्ताईस में होगा। कहां पर? दो हज़ार सत्ताईस में साउथ अफ्रीका में होगा, ठीक है, साउथ अफ्रीका में, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा दसवां दसवां आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी, दसवां आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी जो है, चैंपियंस ट्रॉफी ये क्रिकेट का ट्रॉफीज है। दसवां आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस में दो हज़ार पच्चीस में पाकिस्तान में होने जा रहा है, ठीक है, पाकिस्तान में। और फिर ग्यारहवां आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी, ग्यारहवां आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार उनतीस में ये इंडिया में होगा। तो बस इतना याद रखना है, जो भी जहां पर जो इंपॉर्टेंट होगा वो हम लेकर के चलते रहेंगे ताकि आपको पूरा का पूरा एक कंप्लीट पैकेज करंट अफेयर्स का मिल जाए Weekly Current Affairs में। तेरहवां आई सी सी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में इंडिया में, चौदहवां आई सी सी वर्ल्ड कप दो हज़ार सत्ताईस में साउथ अफ्रीका में, दसवां आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस में पाकिस्तान, ग्यारहवां आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार उनतीस में इंडिया में। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में शीर्ष लाभ कमाने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की उद्यम कौन सी कंपनी बन गई है? Which company has become the top profit making top profit making public sector enterprise in दो हज़ार इक्कीस बाईस as per the recently released report? तो इसका सही जवाब है ओ एन जी सी ने ओ एन जी सी ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस की सबसे ज्यादा प्रॉफिट कमाने वाली पब्लिक सेक्टर वाली कंपनी में अपना नाम दर्ज कराया है, ओ एन जी सी, याद रखिएगा। अच्छा, ओ एन जी सी की बात करें तो oil and natural gas corporation, oil and natural gas corporation के जो चीफ है अभी रिसेंट टाइम पर वो है अरुण कुमार सिंह। कौन है? अरुण कुमार सिंह। याद रखिएगा अरुण कुमार सिंह ओ एन जी सी के चीफ हैं। भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के जो चीफ हैं, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के जो चीफ हैं वो याद रखिएगा we are Krishna Gupta. We are Krishna Gupta, याद रखिएगा we are Krishna Gupta B P C L के अभी क्या हैं? चीफ हैं। अगर एन टी पी सी की बात करें तो एन टी पी सी के चीफ हैं गुरदीप सिंह। कौन है भाई साहब? गुरदीप सिंह एन टी पी सी के चीफ हैं। गुरदीप सिंह एन टी पी सी के चीफ हैं। और power grid corporation of India limited के जो चीफ हैं वो हैं अभी आपके के श्रीकांत, ठीक है, के श्रीकांत, के श्रीकांत, याद रखिएगा के श्रीकांत। अच्छा, एक और याद रख लीजिएगा, एक है SAIL, steel authority of India limited की जो अध्यक्ष हैं सोमा मंडल हैं, और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है तो याद रखिएगा सेल की अभी जो चीफ हैं वो सोमा मंडल है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। किस शहर में जल पर पहला अखिल भारतीय वार्षिक राज्य मंत्रियों का सम्मेलन आयोजित किया गया है? In which city the first all India annual state ministers conference on water has been organised? तो इसका सही जवाब है भोपाल में। भोपाल में जल पर, भोपाल शहर में जल पर पहला अखिल भारतीय वार्षिक राज्य मंत्रियों का सम्मेलन आयोजित करा गया। भोपाल कहाँ है? मध्य प्रदेश की राजधानी है। मध्य प्रदेश के बारे में हमने बात किया हुआ है। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में सियोम पुल का उद्घाटन किया? हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में सियोम पुल का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब है त्रिपुरा में। कहां पर? त्रिपुरा में सियोम पुल का उद्घाटन किसने करा? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। अगर बात करते हैं यहां पर असम की, तो कुछ जी I tags हमारे दिमाग में आ रहे हैं। याद रखिएगा असम को, असम के किस प्रोडक्ट को जी I tag मिला है? तो याद रखिएगा गामोचा, गामोचा, उसके बाद जुडीमा राइस वाइन, ठीक है, गमोचा जुडीमा राइस वाइन, ठीक है, एक या क्या है, राइस वाइन है, शराब है। और उसके अलावे उसके अलावे तेजपुर लीची, तेजपुर लीची ये असम के असम के कुछ प्रोडक्ट हैं जिन्हें कि जी I tag मिला है। अगर बात करें अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश के अरुणाचल प्रदेश के ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के ईदू मिस्मी एक कपड़ा है वहां का, अरुणाचल प्रदेश का ईदू मिस्मी एक कपड़ा है जिसे कि जी I tag दिया गया है। अरुणाचल प्रदेश का ईदू मिस्मी एक कपड़ा है जिसे जी I tag दिया गया है। अगर बात करते हैं सिक्किम की, तो सिक्किम की एक मिर्ची है जिसका नाम है डले खुरसिनी मिर्ची। सिक्किम की एक मिर्ची है डले खुरसिनी मिर्ची, जिसको कि एक मिर्च है, एक चिली है जिसको कि जी I tag मिला है भाई साहब, ठीक है, जिसको जी I tag मिला है। तो यहां से हमने इतना देखा। अगले सवाल पर चलते हैं कि राष्ट्रपति मुर्मू ने किस राज्य में भारत स्काउट्स एंड गाइड्स के अठारहवें राष्ट्रीय जम्बोरे का उद्घाटन किया है? In which state the President Draupadi Murmu inaugurated the eighteenth, ये याद रखना है, eighteenth National Jamboree of Bharat Scouts and Guide. तो ये करा है राजस्थान राज्य में। राजस्थान राज्य में भारत स्काउट्स एंड गाइड के अठारहवें राष्ट्रीय जम्बोरे का उद्घाटन द्रौपदी मुर्मू ने करा। अगर राजस्थान की बात करें तो यहाँ के राज्यपाल हैं कलराज मिश्र, बहुत दिनों से हैं तो आपको याद भी होगा, कलराज मिश्र। अगर बात करें यहाँ के सी एम की तो कौन है? तो दिनेश गहलोत हैं, ठीक है, अशोक गहलोत, ठीक है, अशोक गहलोत हैं। यहाँ के राष्ट्र मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत, ठीक है, याद रखिएगा। अब हम बात कर लेते हैं राजस्थान की, राजस्थान की कुछ इंपॉर्टेंट योजनाओं पर। तो एक आपका महिला निधि योजना, राजस्थान की ही योजना है महिला निधि योजना। साथ ही साथ एक आपका है इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, ठीक है, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, ठीक है, ये कहाँ का है? तो आ, राजस्थान का है। महिला निधि योजना कहाँ का है? राजस्थान का है। सी एम मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना ये कहाँ की योजना है? राजस्थान की योजना है। और एक आप याद रख लीजिएगा, राजस्थान में ही बैक टू वर्क, ठीक है, बैक टू वर्क योजना कहाँ का है भाई साहब? तो राजस्थान का है। तो राजस्थान के सी एम कौन है? अशोक गहलोत, राज्यपाल कलराज मिश्र। यहाँ की कुछ योजनाओं की बात करें तो महिला निधि, इंदिरा गांधी शहरी राष्ट्र शहरी रोजगार गारंटी योजना, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना और बैक टू वर्क, ये राजस्थान की योजनाएं हैं। और यहीं पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अठारहवें राष्ट्रीय जम्बोरे का उद्घाटन किया है। चलिए, किस राज्य के जग मिशन ने किस राज्य के जग मिशन ने वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड दो हज़ार तेईस जीता है? Which states Jal Mission has won the World Habitat Award दो हज़ार तेईस? तो इसका सही जवाब है उड़ीसा ने। उड़ीसा के जग जग मिशन ने वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड दो हज़ार तेईस जीता है। उड़ीसा के राज्यपाल हैं गणेशी लाल और मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। यहाँ की योजनाओं की बात करें तो आशीर्वाद योजना और घर पर पोषण यहाँ की योजनाएं इंपॉर्टेंट। आगे देखिए, प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित मोहम्मद इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति हैं? प्रवासी भारतीय पुरस्कार से सम्मानित मोहम्मद इरफान अली जो है वो गुआ गुयाना के राष्ट्रपति हैं। Mohammad Irfaan Ali honoured with the Pravasi Bharatiya Samman Award is the president of Guyana. याद रखिएगा, गुयाना के ये राष्ट्रपति हैं। किस राज्य में इमो इमोइनु अरपा महोत्सव मनाया गया है? अगर फेस्टिवल की बात करें तो बहुत सारे एग्जाम एग्जाम्स में फेस्टिवल से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये फेस्टिवल है मणिपुर का, याद रखिएगा मणिपुर में ये फेस्टिवल इमोइनु अरपा महोत्सव मनाया गया। अगर बात करें मणिपुर की तो यहां पर कुछ अन्य फेस्टिवल मनाया जाता है, जैसे कि संगाई, ठीक है, उसके अलावे सिरुई लिली, ठीक है, ये मणिपुर में मनाया जाने वाला मुख्य त्योहार है सिरुई लिली। उसके अलावे सुमंग, ठीक है, उसके अलावे सुमंग, तो ये क्या हो गया? संगाई, सिरुई लिली, सुमंग, उसके बाद इमोइनु आरपा, ये मणिपुर में मनाया गया। अगर बात करें नागालैंड की तो नागालैंड का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जिसको जिसका नाम है हॉर्नबिल फेस्टिवल। आपने सुना भी होगा, हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड का एक फेस्टिवल है। अगर बात करते हैं तेलंगाना की तो तेलंगाना में बथुकम्मा, ठीक है, बथुकम्मा, बोनालू, ये सब फेस्टिवल जो है ये नागा तेलंगाना में मनाया जाता है। साथ ही साथ इधर अभी दो हज़ार बाईस में एक फेस्टिवल यहां मनाया गया मेदराम जतारा, मेदराम जतारा। तो याद रखिएगा बथुकम्मा, बोनालू, मेदराम जतारा ये तेलंगाना की कुछ आ, क्या है फेस्टिवल्स हैं। अगर केरला की बात करें तो केरला का पोंगल किसे पता नहीं होगा, ठीक है। केरला का पोंगल एक आपका त्रिशूर पूरम महोत्सव ये मनाया जाता है केरला में। त्रिशूर पूरम महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? केरला में मनाया जाता है। साथ ही साथ थुम्बी, थुम्बी कहाँ का है? तो केरला का है, याद रख लीजिएगा ये केरला का है। एक तो पोंगल, त्रिशूर पूरम और थुम्बी। अगले सवाल पर चलते हैं। हाल ही में जेसन मू को किस बैंक के सी ई ओ के रूप में नियुक्त करा गया है? तो बैंक ऑफ सिंगापुर के बैंक ऑफ सिंगापुर के सी ई ओ के रूप में जेसन, याद रखिएगा जेसन मू को नियुक्त करा गया है। जेसन मू को बैंक ऑफ सिंगापुर के सी ई ओ के रूप में नियुक्त करा गया है। कहा जा रहा है कि अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस को अब किस नाम से जाना जाएगा? अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस को अब अक्षरधाम एक्सप्रेस के नाम से जाना जाएगा। अक्षरधाम एक्सप्रेस जो कि अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस के नाम से जानी जाती थी, अब अक्षरधाम एक्सप्रेस के नाम से जानी जाएगी। अगला सवाल, प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी पेले पेले के नाम पर स्टेडियम का नाम रखने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो इसका सही जवाब है केप वर्दे पहला देश है जिसने कि पेले के नाम पर एक स्टेडियम बनाया है। अगला देखिए, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दीदीर सुरक्षा कवच अभियान शुरू करा है? Recently the chief minister of which state has launched the Didir Suraksha Kavach campaign. नाम से ही पता चल रहा है दीदी कहाँ की है, तो ये पश्चिम बंगाल की। तो दीदीर सुरक्षा कवच अभियान। अगला सवाल <coughs> सॉरी, कुलदीप सिंह पठानिया को किस राज्य की विधानसभा के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया है? Kuldeep Singh Pathania has been appointed as the new speaker of the legislative assembly of which state? इसका सही जवाब होगा हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश इसका सही जवाब है। हिमाचल प्रदेश के कुलदीप सिंह पठानिया को विधानसभा का नया अध्यक्ष चुना गया है। अगला देखिए, भारत के किस राज्य में विश्व का पहला ताड़ के पत्ते का पांडुलिपि संग्रहालय शुरू किया गया है? In, in which state of India the world's first palm leaf manuscript museum has been started? सही जवाब है केरला। ठीक है, केरला में ताड़ के पत्ते का दुनिया का विश्व का पहला पांडुलिपि संग्रहालय म्यूजियम शुरू करा गया है। अगला सवाल, किस राज्य में भारत का पहला समावेशन महोत्सव शुरू किया गया है? किस राज्य में भारत का पहला समावेशन महोत्सव पर्पल फेस्ट शुरू किया गया है? तो ये पर्पल फेस्ट जो है ये गोवा में शुरू करा गया है। याद रखिएगा गोवा में। गोवा में पर्पल फेस्ट के अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स देख लेते हैं। महोत्सव एक तो आपको याद रखना है लूसोफान, उसके अलावे साओ साओ के अलावे जो आओ, ठीक है, जो आओ तो गोवा में जो भी आओ सबका welcome है, तो जो आओ फेस्टिवल, साओ लूसोफान, ठीक है। उसके अलावा अभी हमने देखा कि भारत का पहला समावेशन महोत्सव यानी कि इंक्लूजन फेस्टिवल जो मनाया गया पर्पल फेस्ट, ये गोवा में ही मनाया गया, ठीक है, गोवा में। अगला सवाल, अगला सवाल है, हाल ही में मेगा प्रोजेक्ट का समर्थन करने के लिए कौन सा राज्य ग्रीन क्लाइमेट फंड स्थापित करेगा? Which state will set up green climate fund to support the mega project recently? इसका सही जवाब है तमिलनाडु। इसका सही जवाब है तमिलनाडु सरकार ने जो मेगा प्रोजेक्ट का समर्थन करने के लिए ग्रीन क्लाइमेट फंड स्थापित करने की घोषणा करी है। किस उच्च न्यायालय ने सरकार को, किस शहर की सरकार को एच I we positive व्यक्तियों को मुफ्त भोजन और चिकित्सा उपचार सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है? तो यह है दिल्ली हाईकोर्ट ने। दिल्ली हाईकोर्ट ने शहर सरकार को एच I we positive व्यक्तियों को मुफ्त भोजन और चिकित्सा उपचार करने का सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है दिल्ली हाईकोर्ट ने। अगला सवाल, किस शहर में जी ट्वेंटी की पहली बैठक का आयोजन किया जाएगा? तो यहां पर बात करें जी ट्वेंटी की भारत में, जी ट्वेंटी की जो भारत में अठारहवां, याद रखिएगा ये कौन सा समिट है जी ट्वेंटी का, ये कौन सा समिट है? तो याद रखिएगा ये अठारहवां समिट है जो कि दो हज़ार तेईस में भारत में होने जा रहा है और भारत के पुदुचेरी में जी ट्वेंटी का पहला बैठक का आयोजन करा जाएगा। भारत के पुदुचेरी में जी ट्वेंटी के पहले बैठक का आयोजन करा जाएगा। इससे पहले सत्रहवां जी ट्वेंटी समिट, इससे पहले सत्रहवां जी ट्वेंटी समिट कहां पर हुआ था? इंडोनेशिया में हुआ था। याद रखिएगा इंडोनेशिया में हुआ था, इंडोनेशिया के बाली शहर में हुआ था। अच्छा, बात करते हैं जी ट्वेंटी इंडोनेशिया में जो हुआ था उसकी अध्यक्षता करी थी इंडोनेशिया के सी एम, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो, ठीक है, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो ने इसकी अध्यक्षता करी थी। और सत्रहवें जी ट्वेंटी जो कि दो हज़ार बाईस में हुआ है उसका थीम क्या है भाई साहब? उसका थीम है रिकवर, याद रखिएगा उसका थीम है रिकवर टुगेदर, रिकवर टुगेदर और रिकवर स्ट्रॉन्गर। याद रखिएगा रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर जो है ये थीम रहा किसका? सत्रहवें जी ट्वेंटी का जो समिट हुआ इंडोनेशिया के बाली के इंडोनेशिया के बाली में, जिसकी अध्यक्षता जोको विडोडो ने करी, उसका थीम था रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। भारतीय रेलवे का सबसे लंबा पूर्ण स्वचालित ब्लॉक सिग्नलिंग खंड कौन सा बन गया है? Which is the longest fully automatic block signalling section of Indian Railways? तो याद रखिएगा गाजियाबाद से लेकर के पंडित दीनदयाल उपाध्याय ब्लॉक जो है fully automatic block signalling section बन गया है। तो याद रखिएगा गाजियाबाद से लेकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे खंड।
भारत ने किस देश में संयुक्त राष्ट्र मिशन में पहला महिला शांति सैनिकों की एक पलटन को तैनात किया है? India has deployed a platoon of women peace keepers in in the U N mission in which country? तो इसका सही जवाब है सूडान में। सूडान में भारत ने संयुक्त राष्ट्र मिशन में महिला शांति सैनिकों की एक पलटन को क्या करा है? तैनात करा है। मध्य प्रदेश के राज्यपाल ने, मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल, इनके द्वारा किसके जो एक किसके द्वारा लिखित पुस्तक ह्यूमन एनाटॉमी का विमोचन किया गया, लॉन्च किया गया, रिलीज किया गया? तो याद रखिएगा ए के द्विवेदी के द्वारा लिखा गया बुक है ह्यूमन एनाटॉमी, ह्यूमन एनाटॉमी। और एक बुक जो है हमने अभी बात करा था ब्रेकिंग बैरियर को लेकर के, ठीक है, काकी माधव राव की बुक है ब्रेकिंग बैरियर। और उसके बाद हमने अभी बात करा ह्यूमन एनाटॉमी की। ह्यूमन एनाटॉमी की जो बुक है ए के द्विवेदी ने लिखी है और इसका विमोचन, इसका रिलीज किया गया मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगन मंगू भाई छगन भाई पटेल के द्वारा। अगला सवाल, हाल ही में किस हाल ही में राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत कौन सी राज्य सरकार एक वर्ष के लिए मुफ्त चावल प्रदान करेगा? बताइए कौन सा राज्य सरकार है जो कि फूड सिक्योरिटी स्कीम के तहत एक साल के लिए क्या करेगा, मुफ्त चावल प्रदान करेगा? तो ये उड़ीसा सरकार ऐसा करेगी, उड़ीसा सरकार ऐसा करेगी। उड़ीसा के सी एम हैं नवीन पटनायक, राज्यपाल हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। उड़ीसा के कुछ स्कीम्स जो कि मैंने आपको याद कराए, घर पर पोषण और आशीर्वाद योजना। अगला चलिए, केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह। तो सबसे पहले याद रखिए कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह हैं union science and technology minister. इनके द्वारा किस राज्य में national genome editing and training centre का उद्घाटन किया गया? तो जितेंद्र सिंह जो कि union science and technology minister हैं, इनके द्वारा national genome editing and training centre की शुरुआत जो है ये पंजाब में करी गई है। कहां पर करी गई? पंजाब में करी गई। तो ये टोटल हमने जो एक जनवरी से लेकर के एक जनवरी से लेकर के सात जनवरी तक के बेस्ट बेस्ट फिफ्टी एम सी क्यूज को हमने कवर किए हैं, जहां पर जिसका एक्सप्लेनेशन की जरूरत थी उतना हमने किया है। और अगर आपका सपोर्ट, आपका प्यार बना रहे तो ये सेशन आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो Weekly Current Affairs से आपको बहुत फायदा होगा। और उसके साथ जो यहां पर हर एक क्वेश्चन में जो भी चीजें आएंगी उसका यहां पर पूरे अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया जाएगा, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन किया जाएगा। और अगर आप इसके pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो telegram channel से जुड़ जाइए और वहां पर आपको इसका pdf प्रोवाइड करा दिया जाएगा। इसके बाद आप अगर आप अगर आ, किसी भी एक प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा जीएस का कितना इंपॉर्टेंट योगदान, कितना कंट्रीब्यूशन होता है आपके सिलेक्शन में, चाहे बायोलॉजी की बात करें, फिजिक्स की बात करें, chemistry, history, polity, geography, economics, static G K, ये सब कुछ आप लोगों के लिए बिल्कुल एक बेस्ट कंटेंट के साथ कंप्लीट कराया जाएगा। तो आप लोग को ज्यादा से ज्यादा मंडे टू फ्राइडे तीन बजे लाइव सेशन होगा, ठीक है। अगर आप कहेंगे लाइव होगा, कहेंगे आप तो रिकॉर्डेड हम डाल दिया करेंगे। ज्यादा से ज्यादा बच्चे लाइव में जुड़ेंगे तभी लाइव क्लास होगा, नहीं तो रिकॉर्डेड क्लास डाल दिया करेंगे और आप रिकॉर्डेड से देख लीजिएगा। और एक आपके पास नोट्स बनाने के लिए आप एक नोटबुक भी रखिएगा ताकि आप नोट बना पाए, नोट्स बना पाए इसके अच्छे से। आपको इसका नोट्स जो बोर्ड पर पढ़ाया जाएगा उसका पीडीएफ भी telegram channel पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। सैटरडे संडे जो होगा ये Weekly Current Affairs के लिए होगा। ये Weekly Current Affairs हर एक वीक को आएगा, ठीक है, जिसमें कि हम पचास से साठ एमसीक्यू को कवर करेंगे, बेस्ट एमसीक्यू सप्ताह के बेस्ट एमसीक्यू को कवर करेंगे और साथ ही साथ इसके डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन पर भी चर्चा करेंगे। तो टोटल हम लोग का यहां एक कंप्लीट तैयारी हो जाएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।